नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में गूगल पिक्सल 6 प्रो 5 जी वर्सिस ओपो एफ 19 प्रो प्लस 5 जी का फुल डेप्ट कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंग तो पिक्सल 6 प्रो 5 जी में 6.45 इंच जबकी एफ 19 प्रो प्लस 5 जी में 6.3 इंच की लेंथ मिलती है जोकी पिक्सल 6 प्रो 5 जी से कम है विट की बात करें तो पिक्सल 6 प्रो 5 जी में 2.98 इंच जबकी एफ 19 प्रो प्लस 5 जी में 2.89 इंच की विट मिलती है जोकी पिक्सल 6 प 5G में 0.35 इंच जबकि F19 Pro Plus 5G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Pixel 6 Pro 5G में 210 ग्राम्स जबकि F19 Pro Plus 5G में 173 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में जबकि F19 Pro Plus 5G में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो Pixel 6 Pro 5G में 19.5 रेशियो 9 जबकि F19 Pro Plus 5G में 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में 6.7 जबकि F19 Pro Plus 5G में 6.43 इंचेस मिलती है डिस्प्ले रेशियों Pixel 6 Pro 5G में 1440 x 3120 और F19 Pro Plus 5G में 1080 x 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, Pixel 6 Pro 5G में 88.5 प्रतिशत जबकी F19 Pro प्लस 5G में 84.9 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Pixel 6 Pro 5G में 513 प्रतिशत जबकी F19 Pro प्लस 5G में 409 प्रतिशत मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Pixel 6 Pro 5G में 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Telephoto Camera देखने को मिलता है और F19 Pro प्लस 5G की बात करें तो इसमें 4 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Mono Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो दोनों फोन में 8 Different Type के Features मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो Pixel 6 Pro 5G में Single Camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 Different Features मिलते है और F19 Pro प्लस 5G में भी Single Camera देखने को मिलता है जिसमें 3 Different Features मिलते है अई अब बात करते हैं Hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते है Hardware में सबसे पहले CPU जो की Speed के हिसाब से देखा जाए तो Phone में सबसे Important Part है उसकी Details देखते है GPU की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में Mali-G78 MP20 जबकि F19 Pro प्लस 5G में Mali-G57 MC3 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में Google Tensor और F19 Pro प्लस 5G में MediaTek Dimensity 800 UMT 6853V मिलता है बात करें RAM की तो Pixel 6 Pro 5G में 12 GB जबकि F19 Pro प्लस 5G में 8 GB RAM मिलती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो दोनों Phone में सेम ही 128 GB Storage मिलती है Expandable Memory की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में नहीं है जबकि F19 Pro प्लस 5G में अप्टु 256 GB है Operating System की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में Android V12 जबकि F19 Pro प्लस 5G में Android V11 देखने को मिलती है Battery Pixel 6 Pro 5G में 5003 MAH जबकि F19 Pro प्लस 5G में 4310 MAH देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करें तो Pixel 6 Pro 5G में 3 Colors जबकि F19 Pro प्लस 5G में 2 Colors आप्शन मिलते है सब इन्फोमेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Pixel 6 Pro 5G 12 GB RAM 128 GB स्टोरेज के साथ 99,860 रूपीस में मिल जाता है और बात करें F19 Pro प्लस 5G की तो वो 8 GB RAM 128 GB स्टोरेज के साथ 23,990 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फाइदे और नुकसान की तो Google Pixel 6 Pro 5G में 8 फाइदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Oppo F19 Pro प्लस 5G की तो उसमें 6 फाइदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में Pixel 6 Pro 5G आगे है Main Camera में Pixel 6 Pro 5G आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में F19 Pro प्लस 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy Z Fold 2 है दूसरा Samsung Galaxy Note 20 है तीसरा Samsung Galaxy S21 5G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना